स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths aware पे। आज हम मिश्र संख्याओं का योग करेंगे, जिसमें ये डिफ़िकल्ट सी हमें लगती है, लेकिन होती बड़ी आसान है। तो इनको सॉल्व कैसे किया जाता है, देखिए दो तरीके होते हैं। एक तो होता है कि मैं इसको मल्टीप्लाई करके तीन दूनी छः और एक सात बटे दो बनाऊं, इन सबको ऐसे जोड़ूं और फिर इसको अलग अलग ऐड करूं। ऐसा नहीं करना है। अभी आपको मैं आसान तरीका सिखाता हूं कि पहले आप जो सीधी सीधी संख्याएं हैं उनको ले लेंगे। जैसे यहाँ तीन है, यहाँ चार है और यहाँ नौ है, तो इनको जोड़ें तो नौ और चार तेरह और तीन सोलह बन जाएगा। तो इसको अलग से जोड़ना है। प्लस अब आपके पास जो अंदर संख्याएं बची हैं ये थोड़ी छोटी हो गई, तो एक बटा दो प्लस चार बटे पाँच प्लस एक बटा तीन, ऐसे करके। अब हम इनको जोड़ेंगे तो किस तरीके से जोड़ेंगे, देखिए यहाँ जो हमारा हर की संख्याएं यहाँ दो है, यहाँ पाँच है, यहाँ तीन है। तीनों संख्याएं ऐसी हैं जिनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो इसलिए जो इनका लघुत्तम आता है वो तीनों की मल्टीप्लाई करने के आएगा। पाँच तीन पंद्रह दूनी तीस। अब अगर इस संख्या को देखें तो ये दो है और दो के टेबल में तीस पंद्रह बार आता है, तो उस पंद्रह की ऊपर मल्टीप्लाई होती है, तो पंद्रह एकम पंद्रह प्लस ये पाँच की मल्टीप्लाई में तीस छः बार आता है, तो उस छः की मल्टीप्लाई ऊपर करेंगे तो हो जाएगा छः चौक चौबीस प्लस तीन की मल्टीप्लाई में तीस दस बार में आता है, तो दस एकम दस ऊपर हो जाएगा, ये ब्रैकेट में रखेंगे, प्लस सिक्सटीन। अब आप देखेंगे इन सबको जब हम जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आने वाला है, तो उसमें देख लेते हैं चौबीस और दस चौंतीस, पाँच उन उनतालीस और दस उनचास। अब इसमें उनचास हो जाएगा। उस उनचास में से आपको तीस को अलग निकालना है और तीस से ज़्यादा देखना है कितना है। ये बात को मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि ऊपर की जो संख्याएं होती हैं इनके जोड़ में से उतनी संख्या को अलग निकाल लेना है जितना नीचे होता है। तो अभी ऊपर बन रहा है उनचास, तो उसमें से तीन अलग निकालेंगे, तीस अलग निकालेंगे तो वो बन जाएगा एक। तो सोलह प्लस एक प्लस अब उन्नीस बचा तीस के हर के साथ। यहां हमने क्या किया, फिर से मैं आपको समझा देता हूं। इसको देखिए कि यहां हमारा बना था उनचास बटे में तीस, जिसमें से मैंने तीस को अलग लिया, तीस बटे तीस प्लस जो बाकी उन्नीस बचा उन्नीस बटे तीस, तो इसको हम एक कह सकते हैं जो मैंने सीधे सीधे यहाँ लिखा है। तो ये जो बनेगा अभी ये हो जाएगा सत्रह, और इसको ऐसा का ऐसे इसके साथ लिख देते हैं सत्रह उन्नीस बटे तीस। इस तरीके से इनको जोड़ दिया जाता है।
तो आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत इजी हो जाएगा, आप ओरली भी कर पाएंगे इसको आने वाले टाइम में। एक बड़ी संख्या लेते हैं और उसमें देखते हैं इनको कैसे कर पाएंगे। अब हम यहां देखेंगे तो ये पांच है पूरा पूरा और उसमें से चार जाएगा तो हमारे पास कितना बचेगा, एक। तो सीधे माइनस करना है, पांच माइनस चार, फिर उसमें इस दो को ऐड करना है, फिर उसमें से इस एक को माइनस करना है। तो ये सीधी सीधी संख्याओं को हम सीधे सीधे जोड़ते हैं हर बार। तो पाँच और चार में अंतर जो होता है वो एक का होता है, प्लस दो माइनस एक, इस एक से ये एक कट जाएगा तो ये पूरा बन जाएगा आपका दो प्लस। अब हम वो संख्याएं लेंगे जो अंदर बची हैं फ्रैक्शंस में। तो एक तो दो बटा तीन है, माइनस एक बटा छः है, प्लस तीन बटे चार है, माइनस एक बटा चार है। देखिए यहाँ दोनों आपके चार के साथ हैं, हर जो है वो चार है, तो दोनों में हर चार होने के साथ हम डायरेक्ट इसको ऊपर माइनस कर सकते हैं। तो इस सारे को मैं तीन माइनस एक दो बटे चार लिख सकता हूँ। तो ये हो जाएगा आपका। अभी यहाँ जो हमारे पास वैल्यू है इनके बीच में यहाँ हमें प्लस ज़रूर रखना है, जो साइन हमने यहाँ फर्स्ट वैल्यू के साथ रखा है। अब हमारे पास ये बन गया दो बटा तीन माइनस एक बटा छः प्लस तीन में से एक जाएगा तो दो बटे चार हो जाएगा, जिसको मैं काट के एक बटा दो लिख सकता हूँ। अब हमारे पास हो गया दो बटे तीन माइनस एक बटा छः प्लस एक बटा दो। तो हमारी जो संख्या बनेगी, अब हमारे पास तीन है, छः है और दो है। हमेशा जो बड़ी संख्या होती है अगर वो बाकी दो के टेबल में होती है तो वो ही उनका लघुत्तम हो जाता है। इस दो के प्लस में हमारी सारी संख्याएं चल रही हैं, इनको हम बाद में अटैच कर लेंगे। तो हमारे पास इनका लघुत्तम बन गया छः। ये कितनी बार मल्टीप्लाई होगी, तीन को छः बनाने के लिए दो चाहिए, तो दो, दो की गुणा ऊपर करेंगे तो ये चार हो जाएगा, और ये छः है तो माइनस एक ही रहेगा। इस दो को तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तीन से, तो अब हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये छः बन जाएगा, ऊपर भी तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन एकम तीन, चार में से एक तीन जाएगा, तीन और तीन छः बाई छः होता है एक। अब हमारे पास पहली वैल्यू को सोल्व करके दो आया था और इस पूरे को सोल्व करके हमारा एक आया, तो इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो हमें तीन मिलेगा और इस पूरे का सोल्यूशन तीन हो जाएगा। मैंने इस वीडियो में इन क्वेश्चंस को करने का कॉन्सेप्ट, तरीका और कैसे हम इसको सोल्व कर पाते हैं वो सब कुछ सिखाया है, इसलिए थोड़ा लेंदी आप लोगों को लग सकता है, नहीं तो होता बहुत आसान है, बहुत ईजिली हम इनको कर सकते हैं जब हम इनकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी के नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ, जिसे हम देखते हैं कि जो बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.